दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपेंस रेशियो के नाम पे ये कंपनी लूट रही है, यानी इस कंपनी का नाम है टोरस मिड कैप, ठीक है। ये मिड कैप का फंड है, इसमें एक्सपेंस रेशियो काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, यानी आपको जितना कमाना है उसमें से सवा दो परसेंट इनको ही दे देना है, ठीक है। उसके बाद क्या बचेगा, टैक्स बचेगा, दस परसेंट टैक्स भी दे देना है, तो हमें क्या बचेगा। इसीलिए जिस फंड में एक्सपेंस रेशियो इतना ज़्यादा हो उसमें निवेश कभी नहीं करना चाहिए, ठीक है। देख लीजिए, मान लीजिए आपका रिटर्न साल में दस परसेंट आ रहा है, उसमें से सवा दो परसेंट इनको दे दिया जाए, ऊपर से दस परसेंट टैक्स दे दिया जाए तो बचेगा क्या, ठीक है। इसीलिए जिसमें एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम होगा उसी में निवेश करना चाहिए, ठीक है। तो अगला हम कोई फंड देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे एल आई सी का फंड मुझे दिख रहा है, मिड कैप का ये भी है, ठीक है। इसको हम क्लिक करके देख लेते हैं इसका एक्सपेंस रेशियो कितना है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका भी एक्सपेंस रेशियो वन पॉइंट से ऊपर है, यानी डेढ़ परसेंट से ऊपर है। तो देखिए इसका भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो है। ये एल आई सी काफ़ी नामियर कंपनी है, फिर भी एक्सपेंस के नाम से काफ़ी ज़्यादा चार्ज कर रही है, ठीक है। तो ऐसे फंड से, ऐसे फंड में निवेश करने से हमें बचना चाहिए, समझ गए। जिसमें एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम है उसी में निवेश करना चाहिए। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो जब तक नहीं समझेंगे तब तक आपको ज़्यादा रिटर्न कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। आप जानते ही होंगे कि ये हर साल एक्सपेंस रेशियो काटते हैं, यानी साल का चाहे आप प्रॉफिट करें चाहे लॉस करें, इनको डेढ़ परसेंट दो परसेंट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। ये एक्सपेंस रेशियो किस तरह से काटते हैं, देखिए आपको लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है, काटना ही काटना है। ये डेली जब आप एनएवी, जब आपका एनएवी अपडेट होता है उसमें से डेली माइनस कर देते हैं। जो इनका एक्सपेंस रेशियो होता है तीन सौ पैंसठ से भाग देके उससे माइनस कर लेते हैं, उसके बाद हमारा एनएवी अपडेट करते हैं, समझ गए। तो इसीलिए एक्सपेंस रेशियो देखना बहुत ज़रूरी है। अब हम और भी फंड देख लेते हैं जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता है, उस फंड को हम देख लेते हैं। चलिए अब टाटा को देख लेते हैं, टाटा मिड कैप, ठीक है। इसका एक्सपेंस रेशियो क्या है, इसका एक्सपेंस रेशियो एक से नीचे है, यानी एक से नीचे है तो अभी ठीक है, क्योंकि इसमें देखिए zero point seven nine percent काट रहा है, ये ठीक ठाक काट रहा है। लेकिन इसमें हमें ये भी ध्यान देना चाहिए कि जिस फंड में काफ़ी ज़्यादा कम एक्सपेंस रेशियो होता है उसी में निवेश करना चाहिए, यानी हमें ये देखना चाहिए जीरो पॉइंट फाइव से नीचे होना चाहिए, यानी आधे परसेंट के आसपास में जो फंड एक्सपेंस रेशियो काट रहा है उसी में निवेश करना चाहिए, ठीक है। तो आपको ऐसे ही सर्च करके देख लेना है। चलिए एच डी एफ सी के नाम से इसको देख लेते हैं, H D F C mid cap, ये कितना एक्सपेंस रेशियो काट रहा है, ठीक है। तो इसको हम क्लिक करते हैं, इसमें यहाँ देखते हैं एक्सपेंस रेशियो कितना कट रहा है, जीरो पॉइंट सेवन एट परसेंट। तो इसी तरह से हमें किसी भी फंड में निवेश करने से पहले ये देखना बहुत ज़रूरी है। जब तक नहीं देखेंगे तब तक आपको काफ़ी लॉस हो सकता है, यानी रिटर्न का काफ़ी बड़ा प्रभाव पड़ सकता है। मान लीजिए आप कम निवेश कर रहे हैं तो अभी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, जब ये पोर्टफोलियो 10 साल 15 साल के बाद 20 लाख 30 लाख 50 लाख 1 करोड़ का हो जाएगा तो यही एक परसेंट डेढ़ परसेंट दो परसेंट काफ़ी भारी पड़ेगा, समझ गए। एक दो परसेंट आप निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं कि एक्सपेंस रेशियो हर साल अगर काटा जाए एक परसेंट से ऊपर का, यानी दो परसेंट सवा दो परसेंट, तो कितना आपके पोर्टफोलियो में निगेटिव जाएगा, कितना का लॉस हो सकता है, समझ गए।
तो इसीलिए एक्सपेंस रेशियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, समझ गए। यही mutual fund इसीलिए सबसे ज़्यादा कमा रही है, हमें लॉस होगा या प्रॉफिट होगा तो हमें इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। चलिए अब हम स्मॉल कैप भी देख लेते हैं। यहाँ से इस पर हम क्लिक करते हैं। सबसे पहले निप्पॉन इंडिया का आया हुआ है, इसका हम चेक कर लेते हैं क्योंकि ये काफ़ी पॉपुलर है, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक करते हैं, इसका एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ भी ठीक ठाक है, ठीक है, यानी zero point seven three percent है। हमें ये देखना है कि वन से नीचे होना चाहिए, यानी कम से कम हमें एक्सपेंस रेशियो मिलना चाहिए जब जाके आपको निवेश करना चाहिए, नहीं तो काफ़ी बड़ा लॉस हो सकता है। यानी लॉन्ग टर्म में अभी पोर्टफोलियो छोटा है तो कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन यही एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख जैसे जैसे बढ़ेगा, यानी करोड़ों में जब पोर्टफोलियो जाएगा तब ज़्यादा फर्क पड़ेगा। तो इसीलिए हमें इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा ध्यान दे के हमें निवेश करना चाहिए, समझ गए। तो दोस्तों अगर आपके मन में कोई सुझाव है तो कमेंट जरूर कीजिए, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी हो, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।